चलिए शुरुआत करते हैं पंचवर्षीय योजना और उसका महत्व यानी five year plan CoCo English Adhikari पर शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे जो पहला फाइव ईयर प्लान था वो कब आया था? वो आया था उन्नीस सौ इक्यावन में। क्यों आया था? आज़ादी के बाद डिसाइड हुआ कि कैसे देश चलेगा, तो बोले पाँच पाँच साल के प्लान बना लेते हैं। ये कहाँ से अपन ने लिया? ये अपन ने लिया कहाँ से? यूएसएसआर से, जिसको अपन सोवियत संघ बोलते हैं, जो टूट के अब क्या बन गया है? रशिया, ठीक है ना, या रूस। तो सोवियत संघ से हमने पंचवर्षीय योजना यानी फाइव ईयर प्लान लिया और सोवियत संघ से ही अपन ने क्या लिया था? समाजवाद यानी सोशलिज्म। समाजवाद कहने का मतलब समाज के वेलफेयर के बारे में, लोक कल्याण के बारे में जो सोचता है, मतलब लोगों के बारे में जो सोचता है वो समाजवाद है। पूंजीवाद कहने का मतलब सिंपल भाषा में समझे तो क्या कि जो लाभ कमाने के, पैसा कमाने के बारे में सोचता है। तो जो समाज के बारे में सोचेगा तो वो एक प्लान के रूप में चलना चाहिए, जो विकास होगा, जो डेवलपमेंट होगा। इसलिए पंचवर्षीय योजना कौन लेके आए थे? हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो पहली जो पंचवर्षीय योजना वो शुरुआत हुई उन्नीस सौ इक्यावन में, आज़ादी के चार साल बाद, सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, इक्यावन से योजना शुरू हुई। तो अपन देखते हैं योजना से प्रश्न कैसे कैसे आते हैं फटाफट। तो पहली जो योजना थी वो 1951 से लेकर के 56 तक चलेगी, ठीक है ना, क्लियर है सभी को। इसको हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित मानते हैं और ये किस पे फोकस करती है? कृषि पे फोकस करती है। भाई अपना देश जो है शुरू कहाँ से करता है? किसानों से ही उसकी शुरुआत होती है, यानी कृषि से ही उसकी शुरुआत होती है। तो कृषि को अपन ने पकड़ा सबसे पहले कि भैया सबसे पहले तो यहाँ पे अपन क्या करें, सफाई शुरू करें। तो इक्यावन से छप्पन तक अपना क्या चलेगा, पहला फाइव ईयर प्लान चलेगा हैरोड डोमर मॉडल पे, ठीक। उसके बाद छप्पन से इकसठ, फिफ्टी सिक्स से सिक्सटी वन, पाँच पाँच साल के लिए, तो ये आएंगे महालनोबिस। कौन? महालनोबिस। इनका पूरा नाम था पीसी महालनोबिस। तो पीसी महालनोबिस ने क्या कहा कि कृषि पे तो अपन ने फोकस कर लिया, अपन किस पे फोकस करेंगे? उद्योग पे। तो सेकंड जो फाइव ईयर प्लान था वो किस पे फोकस कर रहा है? उद्योग पे। तो यहाँ से प्रश्न आते हैं कि पहला वाला कृषि पे फोकस कर रहा था हैरोड डोमर मॉडल, और दूसरा वाला किस पे फोकस कर रहा था? उद्योग पे, महालनोबिस मॉडल, ठीक है ना। तीसरा वाला जो था इकसठ से लेकर के छियासठ, ठीक है ना, ये अपने लिए बढ़िया नहीं रहा क्योंकि बासठ में अपना चीन से युद्ध हुआ, पैंसठ में अपना पाकिस्तान से युद्ध हुआ, और दोनों ही युद्ध में सबसे बड़ा लॉस किसका हुआ? इकोनॉमिक लॉस। अपन अभी अभी तो सही करना शुरू किए थे, तो पहले वाले में अपन ने कृषि में काम कर दिया, दूसरे वाले में उद्योग लगा दिया, जितना पैसा आया सब तीसरे में लुटा दिया। तो बोले यार ये तो दिक्कत हो गई, अब थोड़ा सा क्या कर लेते हैं अपन, रेस्ट ले लेते हैं। तो रेस्ट लिए कहाँ?
इसी को रेस्ट को क्या बोलते हैं और छुट्टी भी बोलते हैं, ठीक। तो इसको क्या बोलते हैं अपन, प्लान हॉलीडे या योजना अवकाश। 66 से 69 तक अपन ने अवकाश ले लिया। बोले यार बहुत खर्चा हो गया, प्लान कब बनाएंगे? अरे प्लान तो आप तब बनाओगे ना जब आपके पास पैसा हो, प्लान ही नहीं तो बोले छुट्टी ले लेते हैं। अभी तो तीन साल की हमने छुट्टी ले ली, इसको क्या बोलते हैं, योजना अवकाश या प्लान हॉलीडे बोलते हैं, ठीक है। तो देखो तीन योजना हो गई, तीन योजना के बाद अपन ने क्या ले ली, छुट्टी ले ली, ठीक। तो पहली योजना हेरोड डोमर मॉडल, दूसरी क्या महालनोबिस मॉडल, और यदि तीसरी पूछेगा तो बोल देना Sandy Chakravarti model. John Sandy और सुखमय चक्रवर्ती, ये दोनों देसी और विदेशी दोनों दोस्त थे, ये दोनों ने मिलके बनाई, ठीक। इनको इकोनॉमी का अच्छा ज्ञान था, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, Sandy Sukhmay Chakravarti model, John Sandy और सुखमय चक्रवर्ती। पूछेगा तो ये भी बता दोगे, ठीक है, सैंडी याद रहेगा, क्लियर है कि नहीं। तो तीन हो गए, तीन के बाद अपन ने क्या ले लिया, रेस्ट ले लिया। चौथे पे आते हैं, 69 से लेकर के 74 तक अपना चौथा मॉडल चलेगा, ठीक है। और इस पे क्वेश्चन पूछता है कौन सा फार्मूला पे आधारित था, तो फार्मूला का नाम क्या है, गाडगिल फार्मूला, ठीक है। आगे अपन क्वेश्चन में देखेंगे। वो गाडगिल फार्मूला जो है वो क्या कर रहा है, वो चौथे वाले को जस्टिफाई कर रहा है कि भाई गाडगिल फार्मूले से तुम्हारी शुरुआत हुई थी, तो 69 से 74 तक जबरदस्त चलेगा। अब 74 से 79 तक कौन सा चलेगा, पांचवा। तो देखो पांचवें में एक झोल है, कैसे झोल है, पाँच साल तक चलना चाहिए, 74 से 79 तक चलना चाहिए, एक साल पहले ही खत्म कर दिए, ठीक है, एक साल पहले ही खत्म कर दिए, क्या बोले 78, ठीक, ऐसा बोलते हैं ना, पकड़ ये ले धर, ये ले पकड़, तो बोले डीपी धर, क्या डीपी धर, ठीक, डीपी धर के द्वारा ये मॉडल बनाया गया था, तो डीपी धर मॉडल पे बेस्ड है कौन सा, पांचवा वाला। तो बोले कौन सा ऐसा पंचवर्षीय प्लान है, पंचवर्षीय योजना है जो पहले ही समाप्त हो गई, जो बोले ले पकड़ यार खत्म हो गया तेरा काम। तो बोले 74 से 79 तक कौन सी चल रही है, पांचवी चल रही, तो ये खत्म हो जाएगी एक साल पहले, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ये पांचवी पंचवर्षीय योजना जो डीपी धर मॉडल पे थी उसको एक साल पहले खत्म कर दिया। क्यों खत्म कर दिया, कांग्रेस की सरकार थी, ठीक है, कांग्रेस की सरकार से लोग परेशान हो गए उस समय, तो जनता पार्टी की सरकार को मौका दिया, तो जनता पार्टी की सरकार आई, ठीक है, और जनता पार्टी की सरकार बोली कि हम जो है कांग्रेस की कोई बात नहीं मानेंगे, फाइव ईयर प्लान भी नहीं हम नहीं मान रहे, हम तो क्या करेंगे, रोलिंग प्लान बनाएंगे, रोलिंग प्लान जो घूमता रहेगा, रोलिंग चलता रहेगा, बोले अपने आप रोलिंग में अपने आप बनता रहेगा प्लान, अपने आप चीज़ें होती रहेंगी, ठीक है। दो साल में सरकार गिर गई इनकी, तो रोलिंग प्लान बंद हो गया। इन्होंने क्या किया, 74 से 79 तक चल रहा था, 78 में इनकी सरकार बन गई, तो बोले 78 से लेकर के 80 तक अपन क्या चलाएंगे, मतलब 78 से इनका यह था कि रोलिंग प्लान चलाएंगे, तो 78 से कहाँ तक रोल हो गया, खाली दो साल रोल हुआ, उसके बाद इनकी क्या खत्म हो गई, सरकार खत्म हो गई। फिर से कौन आ गई, इंदिरा गांधी, ठीक है ना, क्लियर है कि नहीं। तो 78 से 80 तक रोलिंग प्लान चलेगा, ठीक है ना, रोल होता रहेगा, दो साल में खत्म। तो कौन सी योजना पहले खत्म हुई बोलेगा तो पांचवी पंचवर्षीय योजना, डीपी धर मॉडल, 74 से कहाँ तक के, 79 तक के। क्लियर है यहाँ तक आप सभी को, ठीक है। तो देखो अब आगे देखो, आगे क्या बात हो रही है सर? पांच पंचवर्षीय योजनाओं की बात हो गई, ठीक है, क्लियर हो गया। अस्सी तक रोलिंग प्लान चल गया। तो अब जो छठवां आ रहा है वो कहाँ से कहाँ तक आ रहा है? अस्सी से पचासी तक। तो उन्नीस सौ अस्सी से लेके उन्नीस सौ पचासी तक कौन सा आएगा? छठवां। और सातवां कहाँ से कहाँ तक आएगा? तो पचासी से लेकर के नब्बे तक कौन सा आ जाएगा? सातवां प्लान आ जाएगा। तो ये दो प्लान अपने को देखना है, छठवां वाला अस्सी से पचासी और सातवां वाला पचासी से नब्बे, ठीक है। ये फिर से इसमें कौन आएंगे? गाडगिल। तो चौथा, छठवां और सातवां, बीच वाला पांचवां तो खत्म हो गया, डीपी धर, ठीक है। तो ये चार, छः और सात, ये सब के सब किस पे बेस्ड होंगे? गाडगिल फार्मूले पे बेस्ड होंगे। क्लियर है कि नहीं? ठीक, तो छठवां हो गया, सातवां हो गया। इसमें से जो पांचवां वाला है प्लान और जो छठवां वाला प्लान है, ठीक है, इसने किसके लिए काम किया? गरीबी के निवारण के लिए, ठीक है। पांचवें में क्या नारा लगा? गरीबी हटाओ, ठीक है, पांचवी पंचवर्षीय योजना में। और छठवीं पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन के लिए काम किया गया, ठीक है ना, पॉवर्टी एलिवेशन के लिए। क्लियर है कि नहीं यहाँ तक? ठीक, अब देखो एट्थ फाइव ईयर प्लान आने से पहले उन्नीस सौ नब्बे से लेके उन्नीस सौ बयानवे तक, ठीक है, कुछ नया चेंज करने का प्रयास किया गया। क्या बोले इसमें? बोले दो एनुअल प्लान चलाएंगे हम, वार्षिक प्लान चलाएंगे। बोले पाँच साल का बहुत लंबा प्लान हो जा रहा है, ये बताओ अभी एक साल में क्या है, ठीक है। तो नाइन्टी से नाइन्टी वन और नाइन्टी वन से लेकर के नाइन्टी टू, ये दो साल क्या चलेगा अपना? वार्षिक योजना यानी एनुअल प्लान, ठीक है। तो दो साल चलेगा क्या? वार्षिक योजना या एनुअल प्लान, ठीक। तो बोले छठवां हो गया, सातवां हो गया, आठवां हो गया। सर ये तो बताए नहीं आप, इसमें कौन आएगा? ठीक, इसमें कौन आएगा? किलर मिलर। तो J W Miller, South Africa का खतरनाक खिलाड़ी किलर मिलर, भयंकर छक्के मारता था, उसी के नाम से ये क्या है, आठवां प्लान आ रहा है अपना। उन्नीस सौ नब्बे से लेकर के बयानवे तक के अपन ने क्या दिया, एनुअल प्लान बनाए दो साल के। उसके बाद आठवां वाला आएगा, तो आठवां वाला कब आएगा? बयानवे से लेकर के संतानवे तक। पिक्चर समझ में आ रही है बढ़िया तरीके से। पहला हो गया सर, दूसरा हो गया, तीसरा, चौथा, पांचवा हो गया। एक अपन ने क्या लिया था, सिक्सटी सिक्स से सिक्सटी नाइन तक क्या देखा था, छुट्टी देखी थी, तो एनुअल योजना अवकाश हो गया, ठीक है, कोई डरने वाली बात नहीं, एकदम कंफ्यूजन वाली बात नहीं। सर पांचवा जो प्लान था चौहत्तर से लेके सेवेंटी नाइन तक चलना था, एक साल पहले खत्म हो गया, तो सेवेंटी एट से एट्टी तक घूमने वाला रोलिंग प्लान हो गया, ठीक है ना। और उसके बाद में अब क्या आ रहा है तीसरे नंबर पे, जो जो बीच बीच वाली चीज़ें हैं उससे भी पूछ लेता है क्वेश्चन, ठीक है। तो बीच में अब कौन आ रहा है, नाइन्टी से लेके नाइन्टी टू, नाइन्टी वन से नाइन्टी से लेके नाइन्टी वन तक, नब्बे से इक्यानवे, इक्यानवे से बयानवे, दो एनुअल प्लान चलेंगे, ठीक। और दो एनुअल प्लान ये भी फेल हो गए, बोले चलो यार फिर से वापस से पंचवर्षीय योजनाएं बनाए, तो अट्ठा आठ आठवें प्लान पे आए फिर से नब्बे से लेकर के संतानवे तक चलेगा जे डब्ल्यू मिलर, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक के, ठीक। अब इसके बाद कोई दिक्कत नहीं, इसके बाद टेंशन फ्री, इसके बाद कोई ब्रेक नहीं लगना, ठीक। कैसे, आठवां हो गया, नौवां वाला कहाँ से कहाँ तक चलेगा, नाइन्टी सेवन से लेकर के 2002 तक। उन्नीस से लेके 2002 तक चलेगा कौन सा? नौवां प्लान, ठीक है ना। दसवां वाला चलेगा 2002 से लेके 2007 तक चलेगा, ठीक है क्या। ग्यारहवां वाला 2007 से 12 तक और बारहवां 2012 से कहाँ तक के? 17 तक। और इसके आगे क्या? इसके आगे खत्म ही हो गया। योजना आयोग ही आ गया, खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि नीति आयोग आ गया। योजना आयोग को खत्म कर दिया मोदी जी ने 2014 में सरकार बना के आए, एक साल के अंदर ही योजना आयोग को खत्म कर दिया। बोले नीति आयोग आएगा। बोले नीति आयोग मतलब क्या? तो N I T I, national institute for transforming India. तो क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है, योजना आयोग किस आयोग को खत्म किया गया? बोला योजना आयोग। योजना आयोग की जगह कौन लेके आया गया? तो एन आई टी आई यानी नीति आयोग, मतलब national institute for transforming India. Clear है आप सभी को बात? ठीक, तो नीति आयोग आ गया, इसलिए 2017 में खत्म हो गया कौन सा? बारहवां पंचवर्षीय योजना। तो कौन सी पंचवर्षीय योजना सबसे आखिरी थी? तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना सबसे आखिरी थी। क्लियर है कि नहीं है? ठीक, अब इसमें एक और महत्वपूर्ण बात अपने को देखनी है। कौन सी बात देखनी है अपन देखते हैं। देखो क्या है, <clears throat> 2012 से 17 तक अपना बारहवां पंचवर्षीय योजना चली। अरे ठीक है, बीच में आ गया क्या नीति आयोग? आने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बीच में नीति आयोग आ गया, ठीक है, कब आया? 2015 में। लेकिन बारहवीं पंचवर्षीय योजना पूरी कंप्लीट हुई, उसको ऐसे बीच में रोका नहीं जैसे पांचवीं वाली को रोक दिया था, ठीक है ना। तो टेंशन लेने वाली बात नहीं, बारहवीं पंचवर्षीय योजना पूरी कंप्लीट हुई, बढ़िया तरीके से समाप्त हो गई। अब देखो मेन मुद्दा क्या है, अपन क्वेश्चन तो देखेंगे लेकिन कुछ चीज़ें और समझते हैं इसके साथ में। अब देखो 2013 में, ठीक है, एक साल बाद, ठीक है, ये प्लानिंग कमीशन चल रहा था, यानी योजना आयोग चल रहा था। अब संविधान का नाम सुने होगे, संविधान, संविधान कॉन्स्टिट्यूशन, तो कॉन्स्टिट्यूशन में अनुच्छेद है 280, ठीक है ना, अनुच्छेद 280, इससे एक वित्त आयोग बनता है। क्या बनता है? वित्त आयोग यानी फाइनेंस कमीशन, ठीक है। तो संविधान का अनुच्छेद 280 क्या बना देता है? एक फाइनेंस कमीशन बना देता है, वित्त आयोग बना देता है। तो ये वित्त आयोग क्या बोला? ये वित्त आयोग बोला कि 2013 में, में इसका गठन हो गया और ये 15 से लेकर के 20 तक की रिपोर्ट देगा। अब वित्त आयोग का काम क्या है? ये देखो, ये पूरा कुआं है, ठीक है, ये कुआं है, इसमें पूरा पैसा आ रहा है पूरे देश का, ठीक है। इस कुएं से निकाल के मोदी जी ने राज्यों को जितना बांट दिया, ठीक है, इसका काम कौन करेगा, इसका निर्धारण कौन करेगा कि कितना बांटना चाहिए, ये करेगा अपना वित्त आयोग यानी फाइनेंस कमीशन। बोले सर इसको इसके साथ क्यों बता रहे हो? क्योंकि योजना के लिए क्या लगेगा? पैसा लगेगा, और योजना के लिए यदि पैसा लगेगा तो कौन उसको डिसाइड करेगा? वित्त आयोग यानी फाइनेंस कमीशन डिसाइड करेगा, ठीक है। तो ये चौदहवां फाइनेंस कमीशन था, ठीक है। इसने क्या किया था, पहले बत्तीस परसेंट मिलता था स्टेट्स को, ठीक है, तो इस ये बत्तीस परसेंट में से कितना दे दिया?
बयालीस परसेंट दे दिया। कहने का मतलब यदि यहाँ पे सौ रुपये आ रहे हैं इस कुएं में, तो इसमें से बयालीस रुपये किसको दे देंगे मोदी जी? सारे राज्यों को बांट देंगे, और बाकी बचा कितना? फिफ्टी एट रुपीज़, तो वो अपने पास रख लेंगे, बोले वो सब अपन योजना में लगाएंगे, ठीक है कि नहीं है? ठीक, तो बत्तीस से बयालीस किसने कर दिया था? चौदहवें फाइनेंस कमीशन ने कर दिया था। इसने पंद्रह से बीस तक रिपोर्ट दी। जैसे ही ये सत्रह में खत्म हुआ, कौन सा? बारहवां पंचवर्षीय प्लान, पंद्रहवां वित्त आयोग आ गया। देखो ये इसके साथ में बारहवें पंचवर्षीय योजना के साथ में कौन आया था? एक साल बाद फोर्टीन फाइनेंस कमीशन आया था, वित्त आयोग आया था। अब फिफ्टींथ यानी पंद्रहवां वित्त आयोग आ गया 2017 में, ठीक है। तो 2017 में इसके आने का बड़ा बढ़िया था कि भैया बारहवीं पंचवर्षीय योजना खत्म भी हो रही थी और जीएसटी भी आ गया था, तो डबल इस पे क्या था? प्रहार था, ठीक। तो चौदहवां वित्त आयोग, ठीक, चौदहवां वित्त आयोग आया था 2013 में, और पंद्रहवां वित्त आयोग कब आया? 2017 में, ठीक है। तो इसके कौन अध्यक्ष होंगे 2013 के अंदर? इसके होंगे why we Reddy, ठीक है। और 2017 में कौन होंगे? एन के सिंह। ये वित्त आयोग की बात कर रहा हूं मैं, 2013 में और 2017 में आया वित्त आयोग, फोर्टीन फाइनेंस कमीशन और फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन, ठीक है। फोर्टीन के अध्यक्ष हुए कौन? Why we Reddy. Fifteen के अध्यक्ष हुए कौन? एन के सिंह। तो इससे भी रिलेट करके क्वेश्चन पूछता है। तो ये why we जो रेड्डी थे फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के, बत्तीस परसेंट मिलता था राज्यों को। बोले हमारा देश जो है संघ है, ठीक है ना, राज्यों का संघ है, लेकिन ऊपर में केंद्र है, तो केंद्र को सब राज्यों का क्या रखना पड़ेगा? ध्यान रखना पड़ेगा। बत्तीस परसेंट से काम चलेगा नहीं, कितना कर दिए? बयालीस परसेंट। तो ये भी क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। और आपके वनडे एग्जाम में तो पूछता ही पूछता है, खासकर पटवारी के एग्जाम में पूछना ही पूछना है, ठीक है कि नहीं। चलो अब आगे देखते हैं। तो ये हो गया पंचवर्षीय योजना अपनी खत्म हो गई 2017 में। नीति आयोग आ गया योजना आयोग की जगह में, और अपन ने क्या देख लिया यहाँ पे? वित्त आयोग देख लिया। फटाफट अपन क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। बाकी सारी बातें आपको मैंने बता दी हैं। और एक महत्वपूर्ण बात ये कि देखो नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां, ये चारों जो प्लान है, सर इसका तो फॉर्मूला बताया नहीं, क्योंकि इसका फॉर्मूला किसके पास था? मुखर्जी जी के पास था, तो मुखर्जी फार्मूले पे नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां प्लान मुखर्जी फार्मूले पे। हालांकि क्वेश्चन पूछता नहीं, जितना पूछता है हमने बता दिया, ठीक। चलो अब देखो कौन सी पंचवर्षीय योजना भारत में अंतिम थी, फटाफट आंसर देते जाएंगे, ठीक है ना, अपने आप में सोचते जाइए। चलिए बताइए कौन सी पंचवर्षीय योजना अंतिम थी? सर बारहवीं पंचवर्षीय योजना अंतिम थी। ये कहाँ से कहाँ तक चली थी? बारह से लेकर के सत्रह तक। ये तो आई नहीं, तेरहवीं चौदहवीं तो पंचवर्षीय योजना आई नहीं, ठीक है, क्लियर है कि नहीं। आगे अपन देखते हैं क्या बोला, चौदहवें वित्त आयोग के द्वारा केंद्रीय डिविजिबल पूल, मतलब वही वाले कुएं में से पूल में राज्यों के शेयर को बढ़ाया गया अट्ठाईस से बत्तीस परसेंट, पच्चीस से बयालीस परसेंट, अट्ठाईस से बयालीस परसेंट नहीं, देखो बयालीस परसेंट तो किया, लेकिन अभी अभी बताया मैंने आपको कितने से कितना किया, बत्तीस से बयालीस किया, तो इनमें से कोई नहीं। तो ऐसा ध्यान रखना, ऐसे कंफ्यूज करने का प्रयास करता है आपको, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं, भारत में कौन सी संस्था समाप्त कर दी गई है? तो सर वित्त आयोग तो नहीं समाप्त किया गया, तो चल ही रहा है अभी, ठीक है। जो पंद्रहवां वाला है वो 2017 में आया है, ठीक है, वो आगे की रिपोर्ट देगा, 21 से लेकर 26 तक की रिपोर्ट देगा। सर योजना आयोग को अपन ने खत्म कर दिया, योजना आयोग की जगह क्या आ गया अपना? नीति आयोग आ गया, ठीक है ना। तो नीति आयोग कब आया?
NITI Aayog national institute for transforming India, यह आया 2015 में, ठीक है ना। 2015 में आगे अपना नीति आयोग योजना आयोग खत्म कर दिया गया। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना का प्रारूप किसने तैयार किया था? देखो भाई इंग्लिश वाले यहाँ पे लिखा हुआ है draft of the second five year plan, तो कौन सा होगा? महालनोबिस। बताया था आपको, पहला वाला हेरोड डोमर कृषि पे था, ये वाला किस पे फोकस करेगा? उद्योग पे फोकस करेगा, ठीक है। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना के वास्तुकार कौन थे, ऐसा भी पूछता है, who is the architect of second five year plan, तो पीसी महालनोबिस अपने को आंसर देना है। यदि दूसरी पंचवर्षीय योजना की बात आएगी तो पीसी महालनोबिस। बस किस पंचवर्षीय योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही? देखो पहली वाली में अपन ने कृषि को फोकस किया था जरूर, ठीक है, तो विकास तो बढ़िया हुआ, लेकिन सबसे ज्यादा किसमें रही थी? तो आठवें पंचवर्षीय योजना में, ठीक है ना, आठवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक। तो एट्थ फाइव ईयर प्लान के अंदर अपन ने देखा था कि एट्थ फाइव ईयर प्लान जो था उसका जे डब्ल्यू मिलर इसके क्या थे? जे डब्ल्यू मिलर इसके क्या थे? जे डब्ल्यू मिलर इसके प्रतिपादक थे, मतलब इनके द्वारा ही फार्मूला दिया गया था, उसी पे बेस्ड था। कौन सा? आठवां पंचवर्षीय योजना अपनी। क्लियर है कि नहीं है सभी को? ठीक, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना जो थी वो जे डब्ल्यू मिलर के माध्यम से संपादित हुई और इसमें सबसे ज्यादा अपन ने एग्रीकल्चर में ग्रोथ की थी, कृषि वृद्धि अपन ने इसमें की थी। क्लियर है कि नहीं? चलिए आगे आगे बढ़ते हैं, 92 से 97 सब याद आ रहा होगा धीरे धीरे सारी चीजें अपन ने देखी। अब देखो नाबार्ड, नाबार्ड याद रखना, नाबार्ड, नाबार्ड कहने का मतलब है national bank for agriculture and rural development. कहने का मतलब ये गांव में और कृषि में फायदा पहुंचाने के लिए पैसा देगा। तो कौन सी पंचवर्षीय योजना में आया था, क्वेश्चन बार बार पूछता है, तो देखो याद रखना ये आया था नाबार्ड। यदि आपको ये भी याद ना रहे तो ये याद रखना कि ये आया था 12 जुलाई 1982, ठीक है ना, 12 जुलाई 1982। और समिति का नाम क्या था? शिवरामन समिति, ठीक है ना। शिवरामन समिति के माध्यम से ये नाबार्ड की स्थापना हुई थी 12 जुलाई 1982 को। इसलिए अब आप देख लो यहाँ पे आपको याद होना चाहिए 1980 से लेकर के 85 तक कौन सा प्लान आएगा? छठवां पंचवर्षीय योजना। इसलिए बयासी किसके अंतर्गत आएगा? छठवें फाइव ईयर प्लान यानी सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान, छठवीं पंचवर्षीय योजना में नाबार्ड की स्थापना हुई थी। नाबार्ड यानी कृषि और किसके लिए? गांव के लिए पैसा उपलब्ध कराएगा 12 जुलाई 1982 और शिवरामन समिति। कैसे भी क्वेश्चन पूछेगा आप बता दोगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, ठीक है ना। आगे बढ़ते अपन, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में विकास ध्रुव उपागम को अपनाया गया था? देखो अब क्या हुआ, पहली तो चली बढ़िया, ठीक है, दूसरी भी चली, तीसरे में मैंने बताया फेल हो गया, फिर अपन ने छुट्टी ले ली 66 से 69 तक। तो चतुर्थ पंचवर्षीय योजना 70 69 से 74 तक चली। तो इस इसमें अपन ने बहुत कुछ सोचा, ठीक है ना। इसमें अपन ने कौन सा फॉर्मूला अपनाया? गाडगिल जी का फॉर्मूला अपनाया। और गाडगिल जी क्या कहते थे कि राज्यों को लेकर के चलो, ठीक है ना। गाडगिल जी क्या कहते थे? राज्यों को लेकर के चलो, ठीक। तो सबसे पहले प्रॉब्लम, प्रॉब्लम आएगी तो क्या करना पड़ेगा, सॉल्यूशन बताना पड़ेगा उसका। तो सॉल्यूशन बताने के लिए टारगेट बनाना पड़ेगा, और यदि आदमी टारगेट अचीव कर लेता है तो क्या मिलेगा उसको, इंसेंटिव। अरे कहने का मतलब यह है, समस्या होगी तो समस्या आधारित प्लान बनाना है अपने को, ठीक है। फिर उसके बाद उसका क्या निकालना है अपने को, समाधान, तो समाधान आधारित, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या बनाना है, टारगेट बनाना है कि भैया इस टारगेट को बना के अपने को फिक्सिंग करना है इसकी, और उसके बाद फिर प्रोत्साहन मिलना चाहिए, इंसेंटिव मिलना चाहिए। तो अपन ने ऐसा काम किया, अपन ने बोला कि मोदी जी आप जाओ राज्यों के पास में, ठीक है ना, और राज्यों के पास में आप जाकर के क्या पता करो कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम है आप लोग को, ये बताओ, और सारी प्रॉब्लम कौन सॉल्व करेगा, हम सॉल्व करेंगे। तो समस्या आधारित अप्रोच, समाधान आधारित अप्रोच, टारगेट बना के अपन करेंगे, ठीक है ना, और इसलिए अपने को इंसेंटिव भी इसके लिए मिलेगा। तो इसमें अपन ने विकास ध्रुव उपागम, यानी कि मतलब ये है कि विकास यहां से पोल में चढ़ के कहां तक जाएगा, सेंटर तक जाएगा। यानी अब जो है सेंटर किसके बारे में सोचेगा, डेवलपमेंट पोल के बारे में सोचेगा। डेवलपमेंट पोल के अंतर्गत, इस पोल के अंतर्गत जो भी समस्या है राज्यों की, उस तक पूरा समाधान अपन करेंगे, सारी चीजों को लेकर के अपन चलेंगे। इसीलिए ये जो चतुर्थ विकास ध्रुव उपागम है, डेवलपमेंट पोल अप्रोच है, ये चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में आएगी, इसको भूलना नहीं है अपने को, ठीक है ना। किसके परामर्श पर आई थी, अभी अभी आपको बताया मैंने, गाडगिल, डी आर गाडगिल, ठीक है ना। तो फोर्थ फाइव ईयर प्लान जो था डी आर गाडगिल पे बेस्ड था। दूसरा, अब आगे देखते हैं अपन पंचम यानी फिफ्थ फाइव ईयर प्लान अपना। तो फिफ्थ फाइव ईयर प्लान जो है अभी आपको मैंने बताया था, ये पहले खत्म हो गया था, 74 से 79 चलना था। जनता पार्टी की सरकार आई, एक साल पहले खत्म कर दिया, तो डीपी धर बोले ले पकड़, ठीक है, तो डीपी धर, ठीक। तो फिफ्थ फाइव ईयर प्लान जो था डीपी धर। एक नई चीज आएगी कुछ क्वेश्चन के माध्यम से आप लोग कुछ कुछ नई भी चीज दिखाई देगी आपको, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। गांधीवादी योजना के वास्तुकार कौन थे? देखो गांधीवादी योजना किसने बनाई थी, बोले गांधी जी के जो सबसे बड़े भक्त हैं। तो गांधी जी क्या बोलते थे, श्रीमन नारायण नारायण हरि हरि। तो बोले कौन है, श्रीमन नारायण अग्रवाल, ठीक है सर, गाना वाना मत गाओ, जल्दी आंसर बताओ। तो श्रीमन नारायण अग्रवाल ने क्या बनाई थी, गांधीवादी योजना बनाई थी, इसलिए गांधीवादी योजना के वास्तुकार किसको बोलते हैं अपन, श्रीमन नारायण अग्रवाल को। भूलोगे तो नहीं, श्रीमन नारायण नारायण हरि हरि, ठीक है ना, वैष्णव जन, तो बहुत बढ़िया गाना गाते थे, धार्मिक टाइप के आदमी थे। तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2012-17 में अपन ने क्या अनुमान किया था, अनुमान तो अपन ने 8% किया था, ठीक है, लेकिन अपने को प्राप्त हुआ मात्र 6.7%, ठीक है ना। कितना प्राप्त हुआ, 6.7%। देखो आठवें वाले में अपने थोड़ी देर पहले अपन ने देखा था, पूरा डेटा वेटा भी सब अपने को याद करना है बढ़िया तरीके से, ठीक है। आठवें वाले में अपन ने कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक अपनी रही थी, कितनी रही थी पूछेगा तो 4.63%, ठीक है ना। 4.63% अपन ने इसको देख लिया कि ये सबसे ज़्यादा सर्वाधिक थी। यहाँ पे अपन बारहवीं पंचवर्षीय योजना में 8% पाना चाहते थे, लेकिन अपने को नहीं मिला। कितना मिला, 6.7% अपने को मिलेगा, ठीक है ना। आगे देखते हैं कौन सी औद्योगिक नीति प्रस्ताव पर महालनोबिस मॉडल के विकास पर आधारित। आप सभी को पता है महालनोबिस मॉडल कौन सा था, सेकेंड फाइव ईयर प्लान, है ना, यानी द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चलेगी, छप्पन से लेकर के इकसठ तक चलेगी। अरे हाँ या ना, इसलिए देखो यहाँ पे आपको कुछ नहीं पता तो भी आप क्या उन्नीस सौ छप्पन से आप देख के मार सकते हो कि इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो अपन ने बनाई थी उन्नीस सौ छप्पन में, यानी छप्पन से इकसठ तक के प्लान के अंतर्गत बनाई थी, ये महालनोबिस मॉडल पे चलने वाली है। क्लियर है कि नहीं। सकल घरेलू उत्पाद, यानी देखो सकल घरेलू उत्पाद का मतलब समझना, ये भारत की बाउंड्री के अंदर, भारत की बाउंड्री के अंतर्गत जितना भी उत्पादन हो रहा है, उत्पादन मतलब जो कपड़ा बन रहा है, जो ब्रेड बन रहा है, जो सारी चीजें, मोमोज बन रहा है, अरे जो बन रहा है वो बन रहा है, जितना पैसा इकट्ठा हो रहा है, यानी डोमेस्टिक बाउंड्री के अंतर्गत, घरेलू सीमा के अंतर्गत जो भी उत्पादन हो रहा है, बड़ी से बड़ी मशीनें बन रही हैं, ट्रेन बन रही है, स्टील बन रहा है, आयरन बन रहा है, यानी देखो मोमोज से लेकर के ट्रेन तक ले गए अपन, एरोप्लेन तक ले गए, जो भी उत्पादन हो रहा है उससे क्या जनरेट हो रहा है, पैसा जनरेट हो रहा है, जितना पैसा जनरेट हो रहा है वो सब किसके अंतर्गत आएगा, सकल घरेलू उत्पाद के अंतर्गत आएगा। अब इंडिया के अंदर आके भले ही चाइना का व्यक्ति काम कर रहा है, नेपाल का व्यक्ति काम कर रहा है, ठीक है ना, चाहे अमेरिका का व्यक्ति आके काम कर रहा है, लेकिन भारत के अंदर उत्पादन कर रहा है तो वो सकल घरेलू उत्पाद में आएगा। लेकिन याद रखना, यदि भारत का आदमी बाहर जाके काम कर रहा है, ठीक है ना, भारत का आदमी बाहर जाके काम कर रहा है और वहां से वो पैसा कमा रहा है, तो वो जीडीपी में नहीं आएगा, सकल घरेलू उत्पाद में नहीं आएगा, वो किस में आएगा, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में आएगा, ठीक है ना, उसके बारे में अपन बाद में देखेंगे, ठीक। तो सकल घरेलू उत्पाद की अपन गणना करते हैं तो तीन सेक्टर में बांटते हैं। तीन सेक्टर में कौन कौन सा, पहला वाला कौन सा है, कृषि क्षेत्र, ठीक है ना, जो अपन ने पहली योजना में फोकस किया था, ठीक है। दूसरा क्या है, उद्योग क्षेत्र, जो अपन ने दूसरी योजना में फोकस किया था। और देखो तीसरा क्या है, सेवा क्षेत्र। एक बार में समझ में आएगा अभी देखना, ठीक। देखो मान लो गेहूं की खेती हो रही है, ठीक है ना, गेहूं की खेती हो रही है, तो गेहूं की खेती से क्या हो रहा है, कृषि में आएगी गेहूं की खेती। अब गेहूं की खेती कृषि के अंतर्गत आ गई। अब गेहूं से जो अपन आटा, अलग अलग आशीर्वाद आटा बन रहा है अपने यहाँ, ठीक है ना, और नहीं पता क्या क्या अंशुमन आटा, एक से एक आटे बन रहे हैं। तो ये गेहूं का जो आटा बनेगा वो किसके अंतर्गत आएगा, अपना उद्योग में आएगा। तो कृषि से किस में आ गया अपन, उद्योग में आ गए। अब ये जो आटा का आटा जो पिस पिस गया है, इसको अपन पैकेट में भर भर के अलग अलग दुकानों में लेके आके बेचेंगे, सुपर मार्केट में, मॉल में बिक रहा है, एक से एक आटे बिक रहे हैं। तो ये सब किसके अंतर्गत आएगा, सेवा क्षेत्र के अंतर्गत, क्योंकि ये सेवा प्रोवाइड कर रहे हैं। अरे भैया सेवा क्यों है, आपको गेहूं खरीदना पड़ेगा, फिर जाना पड़ेगा पिसवाने के लिए, फिर लेके आना पड़ेगा, फिर वेट करना पड़ेगा कि भैया जल्दी पीस दे, इतना टाइम नहीं है आजकल किसी के पास में। गए सीधा दुकान पे, क्या बोले इतना एक किलो का आटा दे, बोले पाँच किलो वाला पकड़ा दिया, दस किलो वाला पकड़ा दिया, क्या दे रहा है आपको, सेवा दे रहा है। इसलिए किसके अंतर्गत आएगा, सेवा क्षेत्र के अंतर्गत। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो तीन क्षेत्र जीडीपी के अंतर्गत, क्लियर है कि नहीं है? केंद्रीय वित्त आयोग का क्या कार्य है, सेंट्रल फाइनेंस कमीशन आर्टिकल 280, अभी अभी बताया था आपको, राज्यों के लिए सहायता अनुदान के नियमों का निर्धारण, अरे कितना पैसा मिलेगा, कुआं है यहाँ पे अपने पास में, इस कुएं से कितना पैसा देना है अपने को, राज्यों को अपने को देखना है, ठीक है ना। तो ये देखा जैसे बत्तीस परसेंट से कितना कर दिया था, बयालीस परसेंट कर दिया था, बत्तीस से बयालीस कर दिया था। कब कर दिया था, फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने why we Reddy. Fifteenth वाले का कौन है अध्यक्ष? एन के सिंह। क्लियर है कि नहीं? चलो, कौन सी जोड़ी सही मिलान नहीं है? अब देखो प्लान के पहले बहुत सारे प्लान लोगों ने भी दिए, ये ले फलाना प्लान ले लो, ढिमका प्लान ले लो। तो बॉम्बे प्लान बनाया था आठ उद्योगपतियों ने, ठीक है, किसने? आठ उद्योगपतियों ने। उसमें बहुत सारे लोग थे, जॉन मथाई थे, आरदेशियर दलाल थे, टाटा थे, बिरला थे, बहुत सारे लोग थे। आठ उद्योगपति थे, उसमें जॉन मथाई का नाम आता है, आरदेशियर दलाल का नाम आता है, ठीक है ना। तो बॉम्बे प्लान जो है बॉम्बे के आठ उद्योगपतियों ने बनाया था, एट इंडस्ट्रियलिस्ट ने बनाया था, ये अपने को याद रखना है। पीपल्स प्लान जो थे ये एस विश्वेश्वरैया जी ने नहीं बनाया था। विश्वेश्वरैया तो बड़े, बहुत बड़े व्यक्ति थे जो अपने अपने क्षेत्र में सब काम करते हैं, ठीक है ना। विश्वेश्वरैया जी जो थे वो क्या थे? इंजीनियर थे। यहाँ पे पीपल की बात करने वाले पीपल प्लान कौन बनाया था? एम एन राय ने प्लान बनाया था, ठीक है ना। तो पीपल प्लान कौन सी जोड़ी सही मिलान नहीं है, तो यही वाला सही मिलान नहीं। बाकी तो आपको बताया था श्रीमन नारायण नारायण, तो गांधी प्लान इन्होंने बनाया था। द्वितीय पंचवर्षीय योजना महालनोबिस, देखो अपने को पता भी नहीं है तो भी अपन क्या कर सकते हैं, टिक कर सकते हैं। देखो अपने को पता है गांधी प्लान तो क्या है, श्रीमन नारायण, ये सही हो गया। द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस, अब अपन दोनों, दोनों में टिक लगा सकते हैं, फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी तो बन रही है ना सही होने की। और बॉम्बे प्लान हुआ आपका गई, यदि याद हो गया आपको कि ये पीपल्स प्लान याद नहीं है तो भी आप लगा लो कि भैया ये तो गलत है, ठीक है, कि इसको अपन ने किसने दिया था, एम एन राय ने। या तो डायरेक्टली याद हो कि पीपल्स प्लान एम एन राय ने दिया था तो आप डायरेक्टली काट के भी लगा सकते हो यदि ये तीनों नहीं पता है तो। तो इस टाइप के क्वेश्चन को बनाने के दो तरीके होते हैं, या तो जो पूछ रहा है आंसर जो है उसके अलावा बाकी पता हो, बाकी दो या बाकी तीन पता हो, और वो नहीं पता तो जिस जो पूछ रहा है आंसर वही पता हो बस। तो इस तरीके से अपने क्वेश्चन बन जाता है। कई बार अपन कहीं सुने रहते हैं, कई बार पढ़े रहते हैं, अलग से तैयारी नहीं किए रहते हैं, वो भी चीज़ें अपने को याद आ जाती है। तो टेंशन नहीं लेना है, फटाफट फुल अटेम्प्ट करना है अपने को। पटवारी के पेपर में कोई निगेटिव मार्किंग है नहीं, ठीक है ना। किसे भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में जाना जाता है, तो भैया जो लेके आएगा उसी को तो जानेंगे अपन। तो जवाहरलाल नेहरू हमारे प्रथम प्रधानमंत्री थे, इन्होंने लेके आया था, तो इनको ही अपन क्या मानेंगे, आर्किटेक्ट मानेंगे, यानी वास्तुकार मानेंगे किसका, भारतीय योजना का। क्लियर है नहीं है? आगे देखो, निम्न में से भारत में नगरीकरण वृद्धि का सबसे मंद काल खंड कौन सा? हमारी वृद्धि किन्होंने रोकी? अंग्रेजों ने रोकी। आजादी के बाद तो हमने बढ़िया बढ़िया अपन ने काम किया, और कब रोकी सबसे ज्यादा? तो सबसे ज्यादा वृद्धि का मंद काल खंड कौन सा बोलेगा, क्वेश्चन बहुत आता है, 1907 से लेकर के 1931 तक का टाइम अपने को याद रखना है। क्लियर है नहीं है? 1907 से 1931 तक का जो टाइम था उसमें नगरीकरण वृद्धि का सबसे मंद कालखंड था। क्यों था? आपको पता है अंग्रेजों ने क्या कर दिया था, हमारा पूरा हथकरघा जो था, यानी अपन जो हाथ से बनाते थे बहुत सारी चीज़ें, है ना, जो हमारे शिल्पकार थे उनका पूरा इंडस्ट्री को ख़राब कर दिया था, है ना। कृषि का भी अपन अपना किसानों की भी हालत बर्बाद कर दी थी। तो गांव से व्यक्ति तब तो शहर आएगा ना जब उसके पास पैसा होगा। गांव में ही व्यक्ति की हालत खराब हो कैसे शहर आएगा? नगरीकरण हुआ ही नहीं, इसलिए सबसे मंद कालखंड कौन सा था, 1907 से इकतीस तक का। क्लियर है नहीं है? आगे देखते हैं अपन इसमें क्या क्वेश्चन पूछता है। और देखो पंचवर्षीय वो मोज कौन सा सुमेलित नहीं है, आपको पता चौथी पंचवर्षीय योजना बताओ, डी आर गाडगिल। अरे सही है सर। अरे पांचवी बताया सर आप, डीपी धर एक साल पहले खत्म हो गई थी। छठवीं सर आप बताए थे गाडगिल सर, आप सातवीं भी तो गाडगिल बताए थे, तो यही तो है जो सुमेलित नहीं है, क्योंकि महालनोबिस कहाँ आएंगे, सेकंड वाली में आएंगे मात्र। तो सातवीं जो पंचवर्षीय योजना है अपनी वो किसके अंतर्गत आएगी, फटाफट बताओ। तो सातवीं पंचवर्षीय योजना भी किसके अंतर्गत आएगी, गाडगिल के अंतर्गत। तो चौथी, छठवीं, सातवीं सब गाडगिल और पांचवीं डीपी धर। ये सबसे पहले खत्म हो गई थी, मतलब थोड़ा सा पहले खत्म हो गई थी एक ही, बाकी सब प्रॉपर चली। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में कई लोगों को कंफ्यूजन रहता है, सर पहले समाप्त कर दी क्या? अरे मोदी जी नीति आयोग लाए, लेकिन उनकी नीति ठीक ठाक थी, इसलिए बोले सत्रह में खत्म नहीं, सत्रह में ही खत्म होगी, बीच में उसको नहीं रोक रहे हम। ठीक है, क्लियर है कि नहीं? आगे देखो कौन से को योजना अवकाश कहा जाता है, आप सभी को मैंने बताया। पहले वाले में अपन ने कृषि पे ध्यान दिया हेरोड डोमर मॉडल में, दूसरे पर अपन ने उद्योग पे ध्यान दिया महालनोबिस मॉडल में। महालनोबिस और कहीं नहीं आएंगे, देखो यहाँ पिछले वाले क्वेश्चन में दिखाई दिए थे मैं आपको, तो खाली दूसरे वाले में आएंगे, ठीक है ना। अब तीसरे नंबर पे अपन ने 62 में और 65 में अपनी भारत की पाकिस्तान और चाइना से लड़ाई हुई, अपन हार गए एक जगह और एक जगह जीत गए, जो भी हुआ इकोनॉमिक लॉस अपने को ज़्यादा हुआ। और इसके बाद अपन ने बोले यार थोड़े छुट्टी चाहिए अपने को, हॉलीडे चाहिए, तो 66 से 69 तक क्या हो जाएगा, प्लान हॉलीडे यानी योजना अवकाश। क्लियर है नहीं है? निम्नलिखित पंचवर्षीय योजना में राज्य स्वामित्व में औद्योगिकरण के मुख्य शिल्पी कौन थे? जहां भी उद्योग की बात आएगी किसका नाम याद कर देना, महालनोबिस यानी पीसी महालनोबिस, बहुत पूछता है इनको। क्लियर है कि नहीं? देखो आपको मैंने बताया था, ठीक है ना, आर्किटेक्ट भी बोल रहा है इनको, architect of state own industrialisation, तो आर्किटेक्ट भी बोल देता है इनको, ठीक है ना, क्या बोल देता है, वास्तुकार। लेकिन किसके वास्तुकार, वास्तुकार या शिल्पी किसके, सेकंड वाले के, ठीक है। पूरे योजना के बोलेगा तो नेहरू, योजना के वास्तुकार कौन थे भारत में, योजना के वास्तुकार तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। और बोलेगा कौन से सेकंड वाली के तो कौन से, या उद्योगों के तो कौन से, पीसी महालनोबिस। क्लियर है नहीं है? आगे देखो, देखो बढ़िया लेटेस्ट क्वेश्चन आपके लिए लेके आया मैं। दिसंबर 2022 के महीने में भारत में कितना जीएसटी, जीएसटी आप सभी को पता है, ठीक है ना, जीएसटी जो है भारत में आ गया 2017 में, ठीक है। तो अब 2017 से कार्यक्रम चल रहा है, पाँच साल में तो बहुत पैसे इकट्ठे कर लिए हमने। दिसंबर 2022 के अंतर्गत हमने क्या किया है, 1.4 लाख करोड़, पहले भी क्वेश्चन आया है, ठीक है ना, तो उसी पैटर्न पे लेटेस्ट क्वेश्चन अपन ने बना दिया, 1.49 लाख करोड़ रुपीस अपन ने इकट्ठा किए दिसंबर 2022 में, मतलब जो लास्ट वाला जो अपना महीना गया उसमें, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं, भारत में पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है, आप सभी को पता है, एन के सिंह। चौदहवें का कौन था, why we Reddy, ठीक है ना, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन का एन के सिंह। आगे देखो, भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही है, अभी तो कोई नहीं चल रही है क्योंकि 2017 में खत्म हो चुकी है, अभी क्या चल रहा है, 2022 चल रहा है, तो अभी खाली नीति आयोग चल रहा है। तो क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए पूछता है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, कौन सी पंचवर्षीय योजना आखिरी थी पूछ रहा है तो बारहवीं आएगा, कौन सी पंचवर्षीय योजना अभी चल रही है बोलेगा गोइंग ऑन, तो कोई नहीं चल रही अभी, इनमें से कोई नहीं, हमारा क्या होगा आंसर नन ऑफ दिस, ठीक है ना, क्लियर है कि नहीं, ठीक।
चलो पहली पंचवर्षीय योजना की शीर्ष प्राथमिकता क्या थी? कृषि का विस्तार, एग्रीकल्चर को एक्सटेंशन करना था अपने को हैरोड डोमर मॉडल के अंतर्गत। और जो लास्ट क्वेश्चन आ रहा है वो क्या बोल रहा है, वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए, वित्तीय वर्ष आप सभी को पता है एक अप्रैल से लेकर के कहां तक के, 31 मार्च तक के, यानी वित्तीय वर्ष 22-23 बोल रहा है तो क्या 1 अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2023 के लिए मनरेगा, ठीक है, मनरेगा में आपको पता है पैसा वैसा मिलता है गड्ढा वड्ढा खोदने का, तो मध्य प्रदेश के लिए प्रतिदिन मजदूरी दर कितनी है, ठीक है, तो मध्य प्रदेश के लिए प्रतिदिन मजदूरी दर कितनी है, देखो यहाँ पे चार डेटा लिखा हुआ है, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए समझ लेना चारों का चारों डेटा रिलेवेंट, ठीक है ना। इसमें से यदि मैं इसको हटा दूं, ठीक है, तो देखना ध्यान से सुनना, 2020-21 के लिए एक सौ नब्बे रुपये था, 2021-22 के लिए एक सौ तिरानवे रुपये था, और अब 2022-23 के लिए कौन सा हो जाएगा, 204 रुपये, ठीक है ना। तो देखो मनरेगा की दर कौन निर्धारित करेगा, केंद्र सरकार ही निर्धारित करेगी, ठीक है ना, लेकिन सबके लिए अलग अलग निर्धारित करती है। केंद्र सरकार मनरेगा की दर निर्धारित करती है, हर राज्य के लिए अलग अलग होता है। C P I A L, C P I A L consumer pride price index, इसको समझना, बहुत ध्यान से समझना और बहुत आराम से समझना। देखो सब क्या है, सभी गांव में अलग अलग टाइप की क्या बढ़ रही बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, ठीक है। किसी गांव में विकास ज़्यादा तो वहाँ महंगाई उतना बढ़ रही तो उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन कहीं ज़्यादा बहुत ज़्यादा फर्क पड़ रहा है, तो इसलिए अलग अलग राज्यों में अलग अलग निर्धारण करती है, ठीक है। तो इस बार एमपी छत्तीसगढ़ के लिए मिला करके कर देती है सरकार, लगभग लगभग बराबर ही रहता है। तो बीस इक्कीस का कितना हो गया आपका एक सौ नब्बे, इक्कीस बाईस का कितना हो गया एक सौ तिरानवे, और अभी बाईस तेईस का लेटेस्ट पूछेगा तो दो सौ चार बोल देना, ठीक है। चलें मुलाकात करते हैं कल, पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, इधर उधर की बात नहीं करेंगे। नमस्कार।